Hi guys, welcome back to new video. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि कहने का मतलब कि ये एक आज ही के डेट पर एक नोटिस आया है medical_education_commission के तरफ से, लेकिन ये नोटिस वेबसाइट पर हमने नहीं मिला। ये कहने मतलब कि दूसरे प्लेटफॉर्म से हम ये नोटिस को लिया है। तो इसमें कुछ खास नहीं है, लेकिन कहने मतलब कि जो बच्चा को स्कॉलरशिप मिल रहा है उसके लिए बहुत खास है। तो अगर आपको मीन्स फर्जी डॉक्यूमेंटेशन, कोई भी फर्जी डॉक्यूमेंटेशन आप यहाँ पर रखे हैं, मीन्स अप्लाई किए हैं और उसके बेसिस पर आपको स्कॉलरशिप मिल रहा है, तो वो स्कॉलरशिप आपको बाद में रद्द कर दिया जाएगा। अगर किसी भी स्टेज में आपको पता चलेगा कि आप फर्जी इस डॉक्यूमेंट से स्कॉलरशिप लिए हैं तो। तो जो इसमें फर्जी स्कॉलर डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या आ सकता है, तो फर्जी डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर जो बैचलर में यूजी प्रोग्राम में जो कहने मतलब कि मेडिकल फील्ड में है, वो कहने मतलब कि एक सरकारी का सर्टिफिकेट है जो कि सिक्स टू टेन, तो उसी में बहुत सारे जो पिछली बार भी बच्चा सबका फर्जी डॉक्यूमेंटेशन में मिला था, जो कि बच्चा सब सिक्स टू टेन कहने मतलब कि सरकारी स्कूल से नहीं है और सरकारी स्कूल का दावी कर दिया था कि हम सरकारी स्कूल से हैं। तो अगर उस तरह का है आपका भी या कोई भी डॉक्यूमेंट आपका फर्जी है, नकली है, तो अगर आप उस तरह से अप्लाई करते हैं और बाद में अगर आपको पता चल जाता है मेडिकल एजुकेशन के किसी भी स्टेज में आप कोई भी फील्ड में पढ़ रहे हैं, तो आपको क्या होगा कि जे जो भी रूल एंड रेगुलेशन नेपाल रहेगा मीन्स मेडिकल एजुकेशन फील्ड में, उस रूल एंड रेगुलेशन अनुसार से आपको पब्लिश किया, पुनिश किया जाएगा। और एक साथ साथ उसमें क्या किया जाएगा, आपका जितना भी पैसा पेमेंट लगता है पेइंग सीट में वो कॉल कोर्स को करने के लिए, परस्यू करने के लिए, वो पैसा का डबल पैसा आपसे लिया जाएगा। और वो पैसा किस तरह से लिया जाएगा, तो उस पैसा के लिए बोला गया है medical_education_commission के द्वारा कि वो पैसा आपका हो सकता है फिक्स्ड एसेट से लिया जाए या कहने का मतलब जो कहने का मतलब कि लाइबिलिटीज सब इस तरह से उस तरह का मीन्स जो कैश में पैसा होता है, मीन्स चलती फिरती पैसा बोलते हैं जिसे, वो है तो वो लिया जाए, मूवेबल एसेट्स से लिया जाएगा। तो सो गाइस फाइनली मैं यही सजेस्ट करूँगा, रिकमेंड करूँगा आप सभी को कि कोई भी इस तरह का फर्जी डॉक्यूमेंट है तो आप अपना नाम विथड्रॉ कर सकते हैं और इस तरह की जो फ्यूचर में आने वाली समस्या है उससे बच सकते हैं। और अगर उस तरह का नहीं है तो कोई भी डरने की बात नहीं है, आप मज़ा से अपना सीट पर दबाव बनाए रखें और आपको सीट आप ही को मिलना चाहिए, ना कि दूसरे कोई को। So guys bye bye, see you soon, take care, have a good day.